नमस्कार। डिजिटल इंडिया के एक और पहलू जिसे हम जेम यानी कि गवर्नमेंट ई मार्केट के नाम से जानते हैं, चलिए आज इसी विषय पर अपने ज्ञान को विस्तार देते हैं और हमसे बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं श्री वीरेंद्र कुमार, उपायुक्त उद्योग वाराणसी। वीरेंद्र जी, हमारे कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद। जी।
और आज हम डिजिटल इंडिया की बात करते हैं और उसमें मार्केट एक बहुत महत्वपूर्ण विषय है।
जी। जी।
क्या है जेम, सबसे पहले यही जानना चाहते हैं।
ये 2017 में भारत सरकार ने एक ये व्यवस्था डेवलप की कि जितनी भी राजकीय क्रय होती हैं, जितनी भी राजकीय खरीद होती है, चाहे केंद्रीय सरकार द्वारा या राज्य सरकार द्वारा पूरे भारतवर्ष में, तो उसके लिए एक पोर्टल डेवलप किया कि जैसे ई मार्केट ई पोर्टल है अमेजॉन और ये फ्लिपकार्ट, उसी तरह की जितनी भी सरकारी खरीद हों उनके लिए एक ये ई पोर्टल डेवलप किया गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने, जेम पोर्टल, जिसमें जो भी सरकारी राजकीय खरीद होती है वो इसके माध्यम से की जाती है।
जी।
और ये अनिवार्य रूप से कर दिया कि जैसे पहले टेंडरिंग के माध्यम से जो खरीद होती थी सरकारी, वो अब केवल हम जितनी भी सरकारी खरीद होगी वो केवल जेम पोर्टल के माध्यम से ही हमको करनी होगी।
जी।
अब ये इसको जो भी सुविधा को दृष्टिगत रखते हुए भी इसमें सुविधा भी है, पारदर्शिता भी है, तो ये जेम पोर्टल का इसीलिए इसको लाया गया, इंट्रोड्यूस किया गया।
जी, यानी कि जो सरकारी उपक्रम हैं हम उनकी अगर बात करें तो ये क्या अनिवार्य सभी के लिए कर दिया गया है या जो लोग भी अगर बाहर से भी इच्छुक हैं, प्राइवेट सेक्टर से भी, वो भी इस पोर्टल का लाभ ले सकते हैं?
नहीं, ये केवल सरकारी खरीद के लिए, जितने भी सरकारी विभाग हैं, सरकारी कार्यालय हैं या जितने भी डीडीओ आहरण वितरण अधिकारी हैं, उनको ही सरकारी खरीद के लिए ही इसका ये अनिवार्य है कि जो भी सरकारी खरीद होगी वो इसी के माध्यम से होगी।
जी।
इसमें इतना ज़रूर है कि जो प्राइवेट सेक्टर के लोग जो अपने सेलर्स हैं, जो अपना माल आ, सेल करना चाहते हैं, क्रय करना चाहते हैं, वो इस पर अपना रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। तो उनके आ, उनको केवल क्रय करने तक का अधिकार है, बाकी जो सॉरी सेल करने का अधिकार है, बाकी क्रय करने का अधिकार वो केवल राजकीय विभागों के लिए ही है।
विक्रय करना, जी। जी बिल्कुल। तो ये हम अगर बात करें कि जेम पोर्टल के पहले की जो हमारे नियम थे या जो तरीके थे खरीद फरोख्त के, उससे ये कैसे बेहतर है?
जी जी।
कि आपने अभी कहा कि ये ज़्यादा पारदर्शी है, तो अगर हम एक उदाहरण के तौर पे बात करना चाहें तो हम कैसे कह सकते हैं इस विषय को?
देखिए, जैसे पहले क्रय होता था, टेंडर होते थे, पेपर में पब्लिश होते थे, तो बहुत सारे लोग ऐसे टेंडर ऐसे पेपर में पब्लिश करा देते थे कि जो जिसका वितरण बहुत कम होता था, लोगों को पता ही नहीं चल पाता था।
जी। जी। हम्म।
पता लगा कि एक क्षेत्रीय स्तर पर या एक केवल स्थानीय स्तर पर उसका पब्लिकेशन हो गया, राज्य स्तर पर या केंद्र स्तर पर उसका पब्लिकेशन नहीं होता था।
जी।
लेकिन अब ये चूँकि ऑनलाइन है तो अमेरिका में बैठा भी, कोई बाहर से बैठा भी, जहाँ भी होगा वो अपना प्रोडक्ट को उसको देख लेगा कि कोई टेंडर निकला है तो अपना टेंडर डाल सकता है। जो भी उस पर जैम पोर्टल पे जो भी सेलर रजिस्टर्ड है वो उसका लाभ ले सकता है। तो अब इससे जैसे ही हम कोई भी कोई भी सरकारी विभाग अपना टेंडर अपलोड करता है या अपनी बिड डालता है तो सबके लिए ओपन टू ऑल हो जाता है, तो सबके लिए कंपटीशन खुला मिल गया।
जी।
पहले बहुत सीमित दायरा था, अब इसमें कोई भी आ सकता है।
जी। जी बिल्कुल। और इसकी शुरुआत कब से की गई है सर?
ये आ, मई सत्रह से ये इसकी शुरुआत हुई है, सत्रह से तभी से प्रचलन में है और ये अनिवार्य रूप से है भारत सरकार के द्वारा और प्रदेश सरकार द्वारा भी, हमारे उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा इसको अंगीकृत कर लिया गया है। और जो भी सरकारी खरीद होगी वो इससे करनी अनिवार्य है। अगर ये आ, हम कोई भी सरकारी विभाग, कोई भी डीडीओ आहरण वितरण अधिकारी यदि इसके इतर कोई भी खरीद करता है तो वो वित्तीय अनियमितता की श्रेणी में आएगा।
जी।
तो जितनी भी खरीद करनी होती है केवल आ, सरकारी खरीद हमको इसी के माध्यम से ही करनी होती है।
जी बिल्कुल। और अभी भी हालांकि हम डिजिटल भारत की बात तो कर रहे हैं, लेकिन अभी कुछ जो सेलर्स हैं, जो विक्रेता हैं, वो अपने आप को इतना सक्षम नहीं पाते हैं कि वो बहुत टेक्निकली या डिजिटली साउंड हों, तो उनके लिए क्या टिप्स देना चाहेंगे आप?
जी। उनके लिए टिप्स देने के लिए हमारी एक, जैसे यहाँ प्रदेश में ये एमएसएमई विभाग हमारा नोडल विभाग है, तो हमारे यहाँ पे एक जैम सेल खुला हुआ है।
जी।
उसमें हम जितने भी जो सेलर्स हैं उनका जो भी उनको मदद चाहिए थी होती है, वो मदद हमारी जो टीम है वो लगी रहती है। और जितनी भी इस तरह की क्वेरी जाती है तो उनकी उनको रजिस्ट्रेशन कराने में उनकी हेल्प करते हैं। आ, सरकारी विभागों में भी जिनको किसी भी तरह की कोई समस्या होती है तो उसका निस्तारण भी हम लोग कराते हैं।
जी।
तो हमारे एक सेल है जो सेल निरंतर काम करता है और पूरी हेल्प जो है इसके लिए नोडल अधिकारी राज्य स्तर पर नियुक्त हैं, वो इस आ, इसका निस्तारण कराते रहते हैं।
जी। और विक्रेता, आपने कहा कि वो जाकर के पोर्टल पे अपना रजिस्ट्रेशन करा लें, तो रजिस्ट्रेशन के लिए कुछ अनिवार्य शर्तें होंगी और कुछ नियम होंगे, वो क्या हैं?
उनका रजिस्ट्रेशन होना चाहिए, जीएसटी रजिस्ट्रेशन होना चाहिए, उनको कि वो कितनी सप्लाई कर सकते हैं, उनका टर्नओवर है, सीए सर्टिफाइड है, तो टर्नओवर और उनका जीएसटी रजिस्ट्रेशन ये मेन है।
जी। जी।
ये उन होने के बाद में वो अपना अपलोड करके अपने डॉक्यूमेंट्स वो अपना रजिस्ट्रेशन करा सकते
जी। तो एक बार जो विक्रेता अपने आप को रजिस्टर्ड करा लेता है उस पोर्टल पे, तो क्या अ, वो परमानेंटली उस पर रजिस्टर्ड है या बीच-बीच में उनको कुछ रिन्यूअल जैसी भी प्रावधान किए गए हैं?
हैं। जी। नहीं, जब तक कि वो ब्लैक लिस्टेड ना हो जाए।
अच्छा।
अगर सपोज किसी विभाग ने कोई ऑर्डर किसी को प्लेस कर दिया, किसी का चयन हो गया, जैसे इसमें ये है कि पाँच लाख तक हम डायरेक्ट परचेज कर सकते हैं, पाँच लाख के ऊपर, पाँच लाख से तीस लाख तक हमको ई बिडिंग, और ई बिडिंग के बाद तीस लाख से ऊपर की यदि खरीद है तो हमको ई टेंडर में जाना होता है।
जी। हम्म, हम्म। जी। हम्म।
तो जब तक कि वो अगर किसी सेलर को ऑर्डर प्लेस कर दिया किसी विभाग ने और वो उसने कोई सामान घटिया सप्लाई कर दिया जब जांच में आया, क्योंकि दस दिन का समय होता है कि यदि किसी ने सप्लाई किया, सप्लाई आने के बाद में कोई विभाग दस दिन तक उसका परीक्षण करा लेगा, तकनीकी रूप से अगर वो मानक के अनुसार नहीं है तो उसको वापस कर देगा, उसका पेमेंट नहीं करेगा।
जी। जी। जी।
या किसी ने सामान तय समय पर जितना जो भी ऑर्डर उनको वर्क ऑर्डर मिला है उतने समय पूरा नहीं किया तो जब तक कोई विभाग उसी को ब्लैक लिस्ट ना कर दे तब तक वो उसमें उसका बना रहता है सदस्य।
जी, तो अभी आपने जैसा कहा कि 10 दिन का समय होता है, तो जब विक्रेता किसी अ, भी पर्टिकुलर अ, किसी भी वस्तु को जो है विक्रय कर देता है, तो क्या पेमेंट उसे तुरंत, उसका भुगतान उसे तुरंत प्राप्त नहीं होता है?
जी।
उसका एक समय सी-, उसकी एक समय सीमा तय की गई है?
वही दस दिन तक सेलर जो है अपना परीक्षण कराने के बाद में उसका पेमेंट कर सकता है।
अच्छा।
लेकिन फिर अनिवार्य है कि दस दिन में यदि आपने अगर दस दिन का समय गुजर जाने के बाद अगर आपने परीक्षण रिपोर्ट में उसका चाहे परीक्षण कराया या नहीं कराया, लेकिन दस दिन के बाद आपको पेमेंट उसका करना अनिवार्य है सामान डिलीवर करने के बाद।
जी। हम्म, हम्म। जी। जी बिल्कुल। तो अभी आज के समय में हम जब बात करते हैं कि अ, बहुत सारे ऐ-, ऐसे अ, विभाग हैं या बहुत सारे ऐसे सेक्टर्स हैं जहाँ पर कि पारदर्शिता बहुत ज़रूरी है, तो मुझे लगता है कि ये जो अ, माध्यम है वो बहुत ही उपयोगी है और हर व्यक्ति को इसका इस्तेमाल करना चाहिए और इसको उपयोग में लाना चाहिए, न कि हम इन चीज़ों से अ, भागें और ये समझें कि ये हमारे लिए बहुत मुश्किल हो गई है।
जी। जी।
जितना ही पारदर्शी हम अपने बिजनेस को रखेंगे शायद उतना ही आसान होगा और उतना ही भारत भी आगे बढ़ेगा। और सर, जेम को लेकर के कोई ऐसी आवश्यक जानकारी जो आपको लगता है कि हमारे दर्शकों तक पहुंचनी ही चाहिए, तो ज़रूर आपके माध्यम से हम जानना चाहेंगे।
जैम के माध्यम से जितने भी उस पर सेलर्स जो अधिक से अधिक सेलर्स जितने अपना रजिस्ट्रेशन करा लेंगे उसका लाभ विभागों को मिलेगा, उनको भी मिलेगा, क्योंकि जैसे फ्लिपकार्ट और अमेजॉन या जितने भी ये ई पोर्टल हैं, ई मार्केटिंग के जितने भी पोर्टल हैं, जैसे वहाँ पे रजिस्ट्रेशन होके वो सेलर्स अपना व्यापार का दायरा बढ़ रहा है, उनका व्यापार बढ़ रहा है, इसी तरह इस पे भी अपना रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं।
जी। जी। जी।
साथ ही इसमें ये भी कंपलसरी है कि ट्वेंटी परसेंट जो एमएसएमई यूनिट्स हैं उसी से हमको क्रय करना है और उनका आ, सामान आ, उस पर विक्रय होना ही है, तो ट्वेंटी परसेंट की लिमिट है कि ट्वेंटी परसेंट जो एमएसएमई है उनको आ, ये लाभ उसको उठाना ही है।
जी।
साथ ही एमएसएमई में जो रजिस्टर्ड यूनिट हैं उनको ईएमडी भी अगर कोई आ, कोई भी सेलर अपनी बिड डालता है तो उसको ईएमडी से भी एग्जम्पशन है यदि कोई एमएसएमई रजिस्टर्ड है।
जी। जी।
तो एक ये अच्छी काफ़ी अच्छी फैसिलिटी है कि उनको ईएमडी नहीं जमा करनी है।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका कि आपने जैम के बारे में बहुत ही कम समय में बहुत ही अच्छी जानकारी दी और उम्मीद करते हैं कि ये जो जानकारी हमारे कार्यक्रमों के माध्यम से आप तक पहुंच रही है, इसका आप न सिर्फ लाभ लेंगे बल्कि ये जानकारी आगे भी बढ़ाते रहेंगे। तो इसी उम्मीद के साथ कि आपसे फिर होगी मुलाकात, दीजिए इजाज़त, नमस्कार।